Hey everyone, welcome to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे Karl Pearson coefficient of correlation shortcut method से। इसमें बहुत ही क्विक रिव्यू है इस मेथड का, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है हमें ये, okay, find the Karl Pearson coefficient of correlation between the variables x and y. आपको दो वेरिएबल दे रखे होंगे, मतलब दो टेबल जो है वो दो फॉर्म में दे रखी होगी, एक वैल्यू एक्स की एक वैल्यू वाई की, एंड उसमें हमको Karl Pearson coefficient of correlation निकालना है। तो basically Karl Pearson coefficient of correlation होता क्या है, तो दो वेरिएबल्स है एक्स और वाई, उनके बीच में डिपेंडेंसी कि एक्स के बढ़ने पर क्या वाई की वैल्यू भी इंक्रीज हो रही है या फिर एक्स के बढ़ने पर वाई की वैल्यू डिक्रीज हो रही है, ठीक है। तो इस चीज़ का ब्रीफ मतलब एक बहुत ही अच्छा डिस्कशन मैंने दे रखा है अपने प्रीवियस वीडियो में कोफिशिएंट ऑफ correlation, जिसमें उसका basic पूरा कवर्ड है। ओके, तो इस वीडियो में हमारा focus basically only shortcut method पर है। तो ये क्वेश्चन दे रखा है हमें, इसको टेबुलर फॉर्म में हम अरेंज कर लेंगे इस टाइप से। इस टाइप से हमने इसको टेबुलर फॉर्म में अरेंज कर लिया। ये हमारी मेन वैल्यूज़ है, इसके रिगार्डिंग हमें दूसरी वैल्यूज़ निकालनी है। तो फॉर्मूला कौन सा यूज़ होगा वो देख लेते हैं। Wait a minute, this is the formula, ये फॉर्मूला यूज़ होगा। तो इसमें जो Karl Pearson coefficient of correlation rho जो है वो है summation x y upon under root summation x square dot summation y square. इस फॉर्मूले को आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, rho equals to summation x y upon में under root summation x square into under root summation y square. ठीक है, इस फॉर्मूले के लिए बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं, but currently I am discussing this form और इसे कहते हैं Short cut Method. ओके, यहाँ पर जो x की वैल्यू है वो है x minus x बार और y की वैल्यू है y minus y बार। देखिए यहाँ पर दो चीज़ें बिल्कुल ध्यान रखिए कि ये आपका स्मॉल x और स्मॉल y है, okay, small x and small y, और यहाँ जो मैंने यूज़ किया है ये कैपिटल X और कैपिटल Y है। ओके, तो इस चीज़ के लिए मैं आपको बता दूँ कि कैपिटल X और कैपिटल Y जो क्वेश्चन में आपको वैल्यू गिवन है वो हम मानेंगे कैपिटल X और कैपिटल Y। Okay, तो देखिए यहाँ पर जो स्मॉल x है वो है x minus x bar. Now what is x bar? तो x बार जो है वो मीन है, ठीक है। x बार मतलब जिसके ऊपर भी ये बार लगा होता है वो मीन होता है। तो summation x upon n, n मतलब टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज। तो देखिए इसको ऐसे भी लिखा है मैंने, ये यहाँ पर x bar equals to summation x upon n और y bar equals to summation y upon n. एक मिस्टेक कर दी, यहाँ पर कैपिटल एक्स करिए और यहाँ पर कैपिटल वाई करिए, ओके, क्योंकि स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई तो हमें बाद में मिलेगा, तो यहाँ कैपिटल वाई और यहाँ पर कैपिटल एक्स करिए। ओके, अब देखिए टेबल में हम सबसे पहले एक्स का सम निकालेंगे और वाई का सम निकालेंगे, और एन यहाँ पर होता है total number of given values, कितनी वैल्यूज हमें गिवन है।
ये आ गए हम टेबल पर। तो कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई जो ये वैल्यूज़ है इसको आप कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई मानिए, ठीक है। तो एक्स की वैल्यूज़ ये, वाई की वैल्यूज़ ये, टोटल वैल्यूज़ काउंट करिए कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो एन जो है, कैपिटल एन जो है वो हो जाएगा आठ, क्योंकि आपको आठ वैल्यूज़ गिवन है। ओके, अब x की सारी वैल्यू को जोड़ दीजिए, ten plus six plus nine plus ten, सारी वैल्यूज़ को ऐड करेंगे आप, जोड़ेंगे तो एट्टी आएगा आपको सम। उसी प्रकार से y की सारी वैल्यू का ऐड करिए, nine plus four plus six plus nine eleven plus thirteen plus eight plus four, तो समेशन y आ जाएगा सिक्सटी फोर। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं एक्स बार, तो एक्स बार हो जाता है समेशन एक्स अपॉन एन, ठीक है। ये MEDIAN है, एक्स बार MEDIAN है। एक चीज़ और, मीन MEDIAN MODE के बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर प्रेजेंट है और बहुत अच्छी, मतलब बहुत शॉर्ट वीडियोस है, तो वो भी देख सकते हैं आप। उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर विजिट करें, हो सकता है कि आपके काम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाए। तो समेशन एक्स की वैल्यू है एट्टी और टोटल नंबर ऑफ वैल्यू हमारे पास टोटल कितनी थी, आठ वैल्यू थी, तो डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा टेन। तो दैट मीन्स एक्स बार आपके पास कितना आ गया टेन। उसी प्रकार से आप वाई बार निकालेंगे तो वाई बार हो जाएगा समेशन वाई अपॉन एन। तो समेशन वाई कितना है सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर अपॉन एन की वैल्यू एट, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, तो एट आएगा वाई बार। ओके क्लियर। तो वाई बार की वैल्यू आ गई एट और एक्स बार की वैल्यू आ गई टेन। ओके, ये देखिए यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है आपकी एक्स बार और वाई बार की वैल्यू। ओके, ये साइड में एक्स बार की वैल्यू आ गई टेन और वाई बार की वैल्यू आ गई एट। यहाँ पर कैपिटल वाई और कैपिटल एक्स करिएगा। ओके, बाय मिस्टेक लिख दिया मैंने, और ये फॉर्मूले हैं और ये वैल्यू है। अब देखिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। हमने एक्स बार और वाई बार तो निकाल लिए, लेकिन हमको यहाँ पर स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई चाहिए। तो स्मॉल एक्स आपका कैसे आएगा, जब आप एक्स में से एक्स बार को घटाओगे, ठीक है। एक्स बार की वैल्यू माइंड में याद रखिए दस है और वाई बार की वैल्यू आठ है। ओके, तो देखिए सबसे पहले हमें निकालना है एक्स माइनस एक्स बार। तो एक्स माइनस एक्स बार कैसे निकालेंगे, ओके, तो एक्स की वैल्यू हमें दे रखी है टेन। देखिए एक्स माइनस एक्स बार मतलब एक्स माइनस एक्स बार की वैल्यू कितनी है, टेन है। तो एक्स की वैल्यू आपको कहाँ से रखनी है, यहाँ से, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से रखेंगे आप। तो पहली वैल्यू एक्स की है टेन और माइनस का ये वाला टेन ऑलरेडी है तो कितना आ जाएगा ज़ीरो। दूसरी वैल्यू एक्स की कितनी है छः, तो यहाँ पर रखिए एक्स की वैल्यू छः माइनस ये वाली वैल्यू कितनी है टेन, तो छः माइनस दस कितना हो जाएगा, माइनस का चार। ओके, जिसे मैंने यहाँ लिखा है। फिर तीसरी वैल्यू आप निकालेंगे नौ माइनस एक्स बार की वैल्यू कितनी है टेन, तो ये कितना आ जाएगा माइनस वन। उसी प्रकार से फिर आप करेंगे टेन माइनस टेन तो, तो आएगा ज़ीरो। समझ गए? ओके, नहीं समझो तो वीडियो को पॉज करके रिवर्स करके फिर से देखिएगा। ओके, तो ये सारी वैल्यूज़ हम निकालेंगे एक्स की, तो ये आ जाएगी। उसी प्रकार से आप स्मॉल वाई निकालेंगे तो capital Y minus Y bar. Okay, और कैपिटल वाई की वैल्यू आपकी कहाँ है, ये सारी है, और वाई बार की वैल्यू कितनी आएगी आपकी एट जो हमने निकाली थी, तो ये कैलकुलेट करेंगे तो वाई मतलब नौ माइनस वाई बार मतलब एट, तो ये कितना हो जाएगा वन। उसी प्रकार से फोर माइनस वाई बार की वैल्यू कितनी है एट, तो कितना आ जाएगा माइनस फोर। ओके, तो चलिए पहले एक्स बार की वैल्यू देख लेते हैं हम। ओके, सी एक्स बार की वैल्यू जो है वो हमारे पास इस टाइप से आई है, मैंने देखिए पूरा यहाँ पर सॉल्व किया हुआ है। एक्स की वैल्यू, सॉरी एक्स बार की नहीं, एक्स की वैल्यू, ठीक है, ये स्मॉल एक्स की वैल्यू। उसी प्रकार से अब आप स्मॉल वाई की वैल्यू निकालेंगे, तो स्मॉल वाई की वैल्यू है वाई माइनस वाई बार, तो वाई की वैल्यू कितनी है नाइन और वाई बार की वैल्यू कितनी है एट, तो नाइन माइनस एट वन। उसी प्रकार से इसके करस्पॉन्डिंग वैल्यू निकालेंगे तो फोर माइनस एट, इसके करस्पॉन्डिंग निकालेंगे तो सिक्स माइनस एट, इसके करस्पॉन्डिंग निकालेंगे तो nine minus eight and so on. Okay, see ये आपको वैल्यू मिल जाएंगी इस टाइप से। ओके, ये एक्स की वैल्यू मिली, चेक कर लीजिएगा आप, और ये वाई की वैल्यू मिली। ओके, चेक कर लीजिएगा इसको भी। ये तो क्लियर होगा ना आपको कि अगर जैसे सिक्स माइनस एट है, अगर हम छोटे नंबर में से बड़ा नंबर घटाते हैं तो छोटे नंबर में से बड़ा तो माइनस हो नहीं सकता, तो ये नेगेटिव का आता है, ठीक है। ओके, और अगर नाइन में से एट घटाएंगे तो नाइन बड़ा है तो बड़े में से छोटा घट सकता है, तो इसलिए प्लस में आता है आंसर, और अगर छोटा पहले होता है तो माइनस में आता है। ओके, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर, आ, इसके पहले की एक स्लाइड बता देती हूँ मैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए जो हमारे पास फॉर्मूला था वो ये था। ओके, ये फॉर्मूला था हमारे पास। इसमें आप देख रहे हो कि आपको एक्स स्क्वायर चाहिए, वाई स्क्वायर चाहिए और एक्स वाई चाहिए, ठीक है। अब आपका क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल हो गया, क्योंकि अब आपको ध्यान देना है किस पर, इस पर और इस पर। ये दो वैल्यू आपको निकाल ली है, इस वैल्यू का आपको कोई मतलब नहीं है, इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। अब आपका जो नया एक्स हुआ वो ये हो गया और जो नया वाई हुआ वो ये हो गया। ओके, तो अब आपको इस एक्स और इस वाई को लेकर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और साथ में एक्स इंटू वाई निकालना है। ओके, गॉट इट। तो देखिए इस x की वैल्यू का आप स्क्वायर कर देंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, तो जीरो का स्क्वायर जीरो, फोर का स्क्वायर सोलह, वन का स्क्वायर वन, जीरो का स्क्वायर जीरो, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का nine and so on. Okay, उसी प्रकार से आप y का स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। तो y का स्क्वायर कर देंगे तो टू का स्क्वायर फोर, फोर का सिक्सटीन, टू का फोर, वन का वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव। अब कुछ लोगों को शायद दिक्कत होगी माइनस का स्क्वायर प्लस कैसे हो गया, तो देखिए minus four into minus four करेंगे तो माइनस माइनस कट जाता है और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन हो जाता है। ओके, इस टाइप से माइनस का स्क्वायर भी प्लस हो जाता है।
ओके, तो ये आ गया एक्स स्क्वायर, ये आ गया वाई स्क्वायर। अब आपको करना है एक्स और वाई का मल्टीप्लाई, ठीक है। तो एक्स और वाई का मल्टीप्लाई करेंगे अब हम। ओके, तो ये देखिए अब एक्स और वाई का मल्टीप्लाई करेंगे तो स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई, क्योंकि इससे हमें अब कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो हमारा नया एक्स हो गया ये और नया वाई जो हो गया वो ये हो गया। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए तो zero into minus two, zero का किसी में भी मल्टीप्लाई करेंगे zero, four into minus four sixteen, क्योंकि माइनस माइनस कट गया। माइनस वन का माइनस टू में करेंगे तो माइनस माइनस कट जाएगा तो टू वन जा टू, ज़ीरो का वन में करेंगे ज़ीरो टू थ्री जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन जीरो जा ज़ीरो और वन फोर जा फोर। ओके, इस टाइप से आपको ये सम मिला। देखिए यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको ये जो x है ये जो y है इसके करस्पॉन्डिंग जो आपने एक्स स्क्वायर निकाला है इसका सम करिए तो कितना आया थर्टी टू। समझ में आ रहा है सम कैसे करना है आपको, इनको ऐड करना है। जीरो प्लस सोलह प्लस वन, सोलह और एक सत्रह, सत्रह प्लस चार प्लस नौ प्लस दो कितना हो जाएगा बत्तीस। ओके, इसी प्रकार से वाई स्क्वायर को जोड़िए चार सोलह चार एक नौ पच्चीस सोलह, ये इतना आ जाएगा। एक्स वाई को जोड़िए जीरो सिक्सटीन टू, इन सबको ऐड कर दीजिए तो कितना आ जाएगा फोर्टी थ्री आ जाएगा। अब बस कुछ नहीं करना है, इन सारी वैल्यूज़ को उठा के हमें फॉर्मूले में प्लेस करना है। देखिए हमारे पास फॉर्मूला है ये समेशन एक्स वाई, तो समेशन एक्स वाई कितना आया forty three, summation x square कितना आया thirty two, summation y square की वैल्यू कितनी आई सेवेंटी फाइव। ओके, सिर्फ ये रखना है, एक मिस्टेक हो गई है यहाँ पर। हम्म, यहाँ जो सम है ये ये मिस्टेक थी उसमें, तो यहाँ माइनस वन है और यहाँ पर वन है, तो ये सम करेक्ट कर लीजिएगा, सेवेंटी फाइव की जगह सेवेंटी टू आएगा। ओके, और ठीक है, तो आपके पास समेशन एक्स वाई की value forty three, summation x square की वैल्यू थर्टी टू और समेशन वाई स्क्वायर की वैल्यू सेवेंटी टू। तो ये आपके पास फॉर्मूला है जिसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दीजिए। समेशन एक्स वाई की जगह क्या रखेंगे forty three, under root under root लगाएंगे, फिर समेशन एक्स स्क्वायर की जगह thirty two, then summation y square की जगह रूट सेवेंटी टू। ओके, क्योंकि रूट बाहर लगा है तो रूट हमें लगाना पड़ेगा। ओके, तो ये तीनों वैल्यू हमने सब्सटीट्यूट कर दी। तो मैं कहना चाहूँगी अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओके, तो चलिए इसके आगे का हम सॉल्व कर लेते हैं और डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने सारे वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं जो आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगे, और अपने फ्रेंड्स से ज़रूर शेयर करें। और ये जो है इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो 43 रूट इसमें भी है इसमें भी है, तो रूट कॉमन कर लो आप, 32 इंटू सेवेंटी टू कर लो। ओके, तो ये देखिए बहुत ही सिंपल सी कैलकुलेशन मैंने यहाँ पर दी हुई है। ये एलसीएम वगैरह लेकर इसमें से जो जो पेयर बन रहे हैं उसको हम बाहर निकालेंगे एंड सॉल्व कर लेंगे। तो जब आप कैलकुलेटर से कैलकुलेशन करेंगे तो फाइनल आंसर आ जाएगा rho equals to zero point eight nine five eight. Okay, तो दिस इज़ योर आंसर. तो ये आप देख रहे हैं कि जो रो की वैल्यू है, चेक करने का तरीका क्या होता है कि रो की वैल्यू माइनस वन से हमेशा प्लस वन के बीच में लाई करती है। ओके, तो आप देख रहे हो कि ज़ीरो पॉइंट एट नाइन जो है वो वन से कम है और माइनस वन से बड़ा है, तो दैट मीन्स आपका आंसर जो है वो पॉसिबल है। सपोज करो आपका आंसर आ गया वन पॉइंट फाइव, तो ये गलत होगा। क्यों? इसका मतलब है कि आपने कैलकुलेशन में कोई ना कोई मिस्टेक करी है, क्योंकि 1.5 हो ही नहीं सकता, क्योंकि जो Karl Pearson Coefficient होता है वो या तो माइनस वन या प्लस वन के बीच में होता है। ऐसा क्यों होता है, तो इसके लिए मेरी फर्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। ओके, तो चलिए ये था आज का लेक्चर। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ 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 लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट में जो मैंने कमेंट्स पिंड किए हुए हैं उसको ज़रूर चेक करें, टॉप मोस्ट कमेंट जिसमें मैंने सारे लिंक्स दिए हुए हैं और डिस्क्रिप्शन भी आप चेक कर सकते हो। Okay, thank you for watching. Please like, subscribe and share my channel Tripti VedAarambh tutorial. Thank you.